हाई मैं हूँ तापसी पर्णू और आप देख रहे हैं आई एन एन 24 अलो मैं हूँ विकी कॉशिन और प्लीज की वॉचिंग आई एन एन 24 पर आपके साथ मैं हूँ पहली चौहाँ 18 मैं को अकोला के आईकन हॉस्पिटल में कोरोना से इलाज के दोरान गनेश गुर्बानी की मौत हो गई थी जिसके लिए रामदास पेट पुलिस टेशन में गनेश गुर्बानी के बेटे लोकेश गुर्बानी ने दी गई शिकायत में कहा है कि आईकन हॉस्पिटल उनके पि इसके लिए हॉस्पिटल के वेवस्थापन और डॉक्टरों पर हत्या का मामला दर्ज किया जाए। वैपारी जगत शोक में डूबा हुआ है। गुर्बानी परिवार ने यह भी कहा है कि यदि उनकी मांग पूरी नहीं होती है तो वह आके उग्र आंधुलन करेंगे। और दोशियों को सज़ा दिलाने में हर संभव प्रयास करेंगे। कि हुई है। सभी चाहते हैं कि पूरे मामले की सच्चाई सामने आए। यदि कोई इसमें दोशी है तो उसे सजा मिले। कि श्री गुरुबानी जी के परिवार दौरा ऑक्सिजन सप्लाई के विशह में जो आरोप लगाये जा रहे हैं वे पूर्णतर निराधार हैं। क्योंकि आइकॉन होस्पिटल में सेंट्रल पाइप्लाइन के माध्यम से ऑक्सिजन मरीजों को दिया जाता है। जिना 185 को भी श्री गुरुबानी जी जहां भरती थे वहीं ऑक्सिजन सप्लाई बिल्कुल ठीक थी और वहां पर आइसीओ में दुसरे मरीज भी भरती थे जो वेंटेलेटर और ऑक्सिजन शुरू था। उन मरीजों को किसी भी प्रतारिक का कोई नुकसान नहीं हुआ। आइकॉन होस्पिटल में जंगो सेलिंडर, दूरा सेलिंडर और सेंट्रल ऑक्सिजन जन्रेशन प्रांट के द्वारा ऑक्सिजन सप्लाई की जाती है। पर सबीत अंसानन पूर्ण अनुप से व्यवस्तिक शुरू थे। लोकेश गुर्भानी है, 18 तारिक को दुपेर में जो दुरगटना हुई हॉस्पिटल की गलती से जो मेरे पिता जी की जान गई है। जो डी सैचुरेशन का ऑक्सिजन उनका होस्पिटल का इंफ्रास्ट्रक्चर की गलती के वज़े से जो इतनी बड़ी हमारे परिवार के उपर जो इतना बड़ा संकट आया है। हम उसको रोपने के लिए आंदोलंग कर रहे है। हमने अठरा तारिक से कंप्लेंट दिया है पर अभी तक हमको कुछ भी एक्षन नहीं दिख रहा है। अभी हम जिल्ला अधिकरी कार्याले में आये हमने कलेक्टर साब को भी हमारा जो भी पूरूफ ता डॉक्युमेंट से हमने सब सम्मिट किया है। उन्होंने हमको आश्वासन दिया है कि हम इस पर तुरन से तुरन कारवाई करेंगे। और कमिटी वो एक स्पेशल टीम बिठाएंगे, GMC के स्पेशलिस, डॉक्टर्स वागरे इसमें रहेंगे। और उन्होंने हमको पूरा आश्वासन दिया है करके वो इस पर जल से जल कारवाई करेंगे। अगर हम इस पर कुछ कारवाई नहीं होती है, हमको सेटिफेक्शन नहीं मिलता है, तो हम उच्चे से उच्चे स्तरिये जाच करवाएंगे, आखरी सास तक लड़ेंगे। हमारे चैनल को लाइक और सस्क्राइब करें और वेल बटन जरूर दबाएं ताकि आपको हर खबर की अपडेट मिलती रहें।